अस्सलाम दोस्तों, आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। मैंने लास्ट कल जो वीडियो बनाई थी कि किस तरीके से आप टूल की वेबसाइट को सेटअप कर सकते हैं, काफ़ी लोगों ने पसंद किया और उन्होंने कहा इसको कंटिन्यू करें। आज एक और टूल के साथ आया हूँ, लेकिन उससे पहले मैं कुछ चीज़ें बता दूँ। बहुत सारे लोगों के सेम क्वेश्चन है, AdSense का प्रॉब्लम है। AdSense के ऊपर मेरी पूरी वीडियो मौजूद है, आप मेरे चैनल के ऊपर सर्च कर सकते हैं। कुछ लोग कहते हैं अमेज़न एफिलिएट के ऊपर वीडियो बना रहे हैं, Amazon affiliate part two. Amazon के ऊपर मेरी काफ़ी सारी वीडियो और एक वीडियो के अंदर मैंने complete research, website setup, account setup, each and everything everything कर दी है। अच्छा, उसके बाद कुछ लोग कहते हैं फाइवर के ऊपर वीडियो बना दें, फाइवर के ऊपर भी वीडियो मौजूद है। आ, आप एक दफ़ा चैनल को ब्राउज़ कर लें, एक दफ़ा चैनल के ऊपर देख लें, इंशाल्लाह आपको तमाम जो आपके जो क्वेश्चंस होते हैं उनका आंसर जो है चैनल की वीडियो के अंदर ही मिल जाएगा। आज जो मैं वीडियो, आज जो मैं आपके साथ टूल website setup करने के लिए जा रहा हूँ, इसके ऊपर मैंने खुद भी काम किया और बहुत जल्दी और क्विकली AdSense अप्रूव होता है। अच्छा, एक आप एक और काम भी कर सकते हैं, आप सिंपल AdSense अप्रूव करवाएं। अगर आपने देखें, अच्छा एक जो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा लोग पूछते हैं कि यार वो मैं एक ही AdSense के ऊपर रखूं या डिफरेंट के ऊपर, डिफरेंट AdSense के ऊपर बनाऊं। देखें, अगर तो आपने अपने लिए रखना है तो मैं तो सजेस्ट करूंगा कि आप एक ही AdSense के ऊपर सारी साइट्स रखें, क्योंकि आपकी जो है रियल साइट्स हैं, कोई आप उसके अंदर स्पैम नहीं कर रहे, कोई चीज़ भी नहीं कर रहे। हाँ, अगर आपने दूसरे सिस्टम के ऊपर काम करना है, आपने सेल करना है, तो डेफिनेटली आपको अलहदा AdSense, अलहदा जीमेल, अलहदा हर चीज़ चाहिए होगी। तो ये थोड़ा सा कॉन्सेप्ट, ये बेसिक चीज़ है जो आपको खुद समझनी चाहिए कि ये किस तरीके से चीज़ें वर्क करती हैं। अच्छा, इस जो निश के ऊपर आप क्या कर सकते हैं, ये जो टॉपिक के ऊपर या जो भी साइट आपके साथ आज मैं शेयर करूंगा, आप इसके ऊपर AdSense अप्रूव करवाएं। अगर आपने अपना सीक्रेट नहीं बताना किसी को कि यार मैं किस चीज़ पे अप्रूव कर रहा हूँ क्या, तो आप सिंपल जैसे ही आपका AdSense अप्रूव हो आप पूरी साइट को रिमूव कर दें, देन उससे रिलेटेड ब्लॉग डाल दें, उनको ना बताएं जी कि हमने इस तरीके से अप्रूव करवाया या इस लाइक इस मेथड या इस निश के ऊपर हमने, निश तो डेफिनेटली उनके पास चली जाएगी कि इस चीज़ के ऊपर अप्रूव करवाया। अच्छा, एक और मेन चीज़ का ख्याल रखना है कि कोशिश करें कि जब आप इस तरह की टूल बेस्ड वेबसाइट के ऊपर आप अप्रूव करवाएं तो आपको जो कीवर्ड हो वो आपकी साइट यूआरएल के अंदर मौजूद होना चाहिए। आज जो हम टूल के ऊपर काम करेंगे वो करेंगे mortgage calculator के ऊपर। मॉर्गेज के ऊपर पूरी दुनिया के ऊपर बहुत high CPC है, बहुत अच्छा क्लिक मिलता है अगर आपके ऊपर अच्छी ट्रैफिक आप अपनी निश के ऊपर ले आते हैं। और जैसे मैंने बताया, बताया कि जिस निश के ऊपर जितना ज़्यादा एडवर्टाइजर होगा उतना ही ज़्यादा उसके चांसेस होंगे कि आपका AdSense जल्दी अप्रूव हो। अच्छा, और अगर आप टूल की शक्ल देखें, ये देखें बिल्कुल परफेक्ट काम कर रहा है ये, कोई इसके अंदर नहीं, और विद इन वन क्लिक के ऊपर इंशाल्लाह ये आपके आपके पास सेटअप हो जाएगा। इवन कि आप लीड्स भी जनरेट कर सकते हैं, या अगर आप अपना वो जो बंदा जो भी आपकी वेबसाइट के ऊपर आता है अगर वो रिजल्ट लेना चाहता है तो वो यहाँ अपना ईमेल लिखेगा और जिसमें आपको भी उसकी ईमेल की कॉपी आ जाएगी, आप भी अपना स्टोर कर सकते हैं और आप देन उन लीड को यूटिलाइज भी कर सकते हैं। इवन कि आप अपना कोई एफिलिएट भी अप्रूव करवा सकते हैं, मॉर्गेज एफिलिएट अगर आप उसके ऊपर फाइंड करें तो काफ़ी सारे मेथड हैं जिनको यूज़ कर सकते हैं आप पैसे बनाने के लिए। और सिंपल हमें क्या करना है, अच्छा, जाने और टूल की तरफ जाने से पहले एक बात बता दूं कि अगर आप लोग, बहुत सारे लोग कहते हैं जी हमारे पास एच आर एफ पेड नहीं है, हमारे पास सेमरश पेड नहीं है, तो भाई मैंने अपने चैनल के ऊपर यहाँ आपको प्रीमियम टूल्स का भी एक साइट बताई है, वहाँ से भी आप यूज़ कर सकते हैं। एसईओ टूल स्टेशन के ऊपर भी बहुत सारे टूल्स हैं, उनको भी यूटिलाइज कर सकते हैं, और भी बहुत सारे फ्री टूल्स हैं जिनको आप यूटिलाइज कर सकते हैं। सो, लाजमी नहीं है कि आपके पास एच आर एफ होना चाहिए, वैसे आपको गूगल से भी आइडिया मिल जाता है, जैसे मैंने लास्ट उसके अंदर बताया था, लास्ट वीडियो में बताया था। तो सबसे पहले हम चलते हैं प्लगइन की तरफ, किस तरीके से हमने ये प्लगइन करनी है और कैसे इसको क्रिएट करना है। पहले हम जाएंगे यहाँ न्यू पेज के ऊपर और देन हम जाएंगे न्यू प्लगइन के ऊपर। ऐड न्यू प्लगइन के ऊपर जाएंगे और यहाँ लिखेंगे mortgage calculator. तो ये डिफरेंट ऐप्स आएंगी। मैंने ये वाली ऐप यूज़ की है, mortgage mortgage calculator WP, ठीक है। इसकी जो है ये website है, आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, mortgage calculator प्लगइन्स, ठीक है, यहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। अच्छा, दूसरी जो है क्या कहते हैं, मैंने आ, दूसरी भी इंस्टॉल की हैं और उसको भी मैं आपको दिखा देता हूँ चेक करके। ये भी मैंने की है कि किस तरीके का रिजल्ट आता है। पहले भी आप एक नज़र मार लें कि किस तरीके से ये बन रही हैं। अच्छा, एक है mortgage calculator कनाडा। अच्छा, यहाँ देखें इसका पावर्ड बाय calculator कनाडा आ रहा है, तो हमें इसको जो है लाइक मुझे नहीं मज़ेदार लगी। दूसरा जो है उसकी लुक इस तरीके से आ रही है, और जो मैं आप लोगों को रिकमेंड कर रहा हूँ उसकी लुक ये आ रही है। ये देखें, ये इन सबसे खूबसूरत है। इसका आप कलर चेंज कर सकते हैं, सारी चीज़ें कर सकते हैं। और उसके बाद जो है दूसरा जो है लीड्स का भी है, ठीक है ना। यहाँ से आप ईयर्स भी चेंज कर सकते हैं, यहाँ से आप अमाउंट चेंज कर सकते हैं, इसको पाउंड में भी कर सकते हैं, इसको डॉलर में भी, काफ़ी सारी इसके अंदर ऑप्शन मौजूद हैं। अच्छा, अब बनेगा कैसे, क्या गेम प्लान होगा, क्या किस तरीके से करेंगे, तो हम क्या होगा कि पहले हम mortgage calculator को उठाते हैं। अच्छा, ये मेरे पास mortgage calculator ये आ गया। अब मैं चलता हूँ अपनी एच आर एफ में। अच्छा, अब मुझे ये कहता है कि मॉर्गेज जो कैलकुलेटर है इसके पर 4.7 के के करीब वॉल्यूम है और 872 के के करीब पोटेंशियल है। दैट्स मीन कि वॉल्यूम बहुत कम है और पोटेंशियल, ट्रैफिक पोटेंशियल बहुत ज़्यादा, लाइक बहुत ज़्यादा लोग जो है उसके ऊपर जा रहे हैं। और एक जो चीज़ इसके ऊपर मेन जो आपको चीज़ देखनी है कि आप टर्म्स मैच के अंदर जब आएंगे, आप देखें mortgage calculator, mortgage rate calculator, mortgage payment calculator. अच्छा, आप इसके अंदर से हम क्या करते हैं, अच्छा हम इसको सबको उठाते हैं और इसका एक हम बना लेते हैं। यहाँ से हम आते हैं और नोटपैड के अंदर आते हैं। तो सारे कीवर्ड जो मैं उठाता हूँ, mortgage calculator, mortgage rate calculator और मॉर्गेज पेमेंट कैलकुलेटर। अब देखें इसकी 4.7 के करीब आइडिया दे रहा है, इसका 1.6 के और 900। अगर टोटल को मिलाएं तो हमारा सिक्स थाउजेंड के करीब हमारा तकरीबन ये बन जाता है। और अब मैं इसके अंदर आऊँ तो मेरा एक ही कीवर्ड बनता है मॉर्गेज पेमेंट रेट कैलकुलेटर, या कैलकुलेटर्स कर लें, जो भी कैलकुलेटर कर लेते हैं। तो हमारा क्या है, एक ही कीवर्ड बन गया, उसके अंदर हमारे वो जो तीन चार कीवर्ड थे वो सारे कवर हो गए हैं। तो हमारा जो कंटेंट है वो इससे रिलेटेड होगा। हमारा जो होम पेज होगा उसके ऊपर हम यही कीवर्ड को टारगेट करेंगे कि मॉर्गेज पेमेंट रेट कैलकुलेटर। अच्छा, अब क्या है कि हमारा जो है एक मिनट। अच्छा, उसके बाद आप सेम जो हमारा वो जो डेली वाटर इनटेक वाली मैंने साइट सेटअप की थी, मैं आपको एक उसकी लुक भी दिखा देता हूँ। ये देखें, इस तरीके से लुक थी हमारी। फॉर एग्जांपल यहाँ हमारा आ जाता है mortgage calculator और यहाँ हमारा जो है उसका इंट्रो आ जाएगा, यहाँ हमारा टाइटल आ जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा मॉर्गेज के बारे में हम इंफॉर्मेशन दे देंगे और देन जो है हमारे जो रिलेटेड क्वेश्चन है वो हम यहाँ कवर कर सकते हैं। थर्टी सिक्स के करीब हमारे पास क्वेश्चन है, यहाँ से हम सारे क्वेश्चन ले सकते हैं। अच्छा, एक और चीज़ मैं आपको बताऊं, आपने लाजमी नहीं है कि यूनाइटेड स्टेट के अंदर जाना, आप दूसरे कंट्रीज भी थोड़ा सा देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम यूनाइटेड किंगडम देखते हैं, मे बी इसमें ज़्यादा हो। अच्छा जी, सिक्स हंड्रेड है, वन फोर्टी थ्री के करीब हैं, इसमें इलेवन क्वेश्चन है। अच्छा जी, कमर्शियल mortgage calculator, हमारे पास एक और चीज़ मिल गई, हमें एक और कीवर्ड मिल गया कमर्शियल mortgage calculator. तो इस तरीके से आप डिफरेंट किसी भी कंट्री के अंदर चले जाएं। फॉर एग्जांपल हम फिलिपाइन फिलिपाइन में जाते हैं। अच्छा, कोशिश करनी है आपने उन कंट्रीज के अंदर जाना है जिसके अंदर जो मेन जो आपका जो नेटिव लैंग्वेज है वो इंग्लिश है, या उनका जो इंग्लिश सिस्टम है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। ये ना हो कि आप बांग्लादेश में हिंदी या पाकिस्तान में उर्दू में चले जाएँ, यहाँ किसी ने क्या mortgage calculator सर्च करना है, और मेरा नहीं ख्याल कि बहुत ज़्यादा लोग यहाँ इसमें इंटरेस्टेड होते हैं। सो कनाडा हम देख सकते हैं, न्यूजीलैंड देख सकते हैं, ऑस्ट्रेलिया देख सकते हैं। ये चीज़ एक चीज़ अपने आपके ज़हन के अंदर के अंदर आ गई कि यार इसकी कीवर्ड बहुत डिफिकल्टी बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा इसके ऊपर जो है हमारी साइट आएगी नहीं या कुछ भी नहीं है। तो यार मैंने एक साइट लाइव सेटअप की थी, बहुत सारे लोग जो ओल्ड हैं उनको पता होगा, डेली वाटर इनटेक। अगर मैं उसका आपको रिजल्ट दिखाता हूँ थोड़ा सा, ये देखें, ये डेली वाटर इनटेक आ गई हमारी। अगर आप इसकी देखें तो इसकी सारी K D seventy seven, seventy, seventy one, sixty, thirteen, seventy, sixty one है। और अगर आप यहाँ देखें तो हमारे बहुत सारे कीवर्ड जो हैं हमारे रैंकिंग के अंदर आ रहे हैं और डेली न्यू से न्यू कीवर्ड आ रहे हैं। और अभी हमने और इसी तरीके से सेम सेटअप की थी और AdSense भी अप्रूव हो गया और थोड़े बहुत जो है इसके ऊपर ट्रैफिक भी आ रही है और क्लिक्स भी आ रही है। इंशाल्लाह इन कमिंग डेज ये जो है उम्मीद है कि पेज के ऊपर हिट हो जाएगी, हमारी नंबर वन पेज के ऊपर हिट हो जाएगी। और आपके सामने है इसका केडी। तो केडी इतना आप ज़हन से ये चीज़ निकाल के काम करनी है आपने कि भाई केडी है तो मैंने कुछ काम ही नहीं करना। सो, हमारा जो है क्वेश्चन भी कवर हो गए, हमारा जो है होम पेज भी कवर हो गया, सेम उसी आइडिया से, सेम उसी चीज़ से, कैलकुलेटर आपका सेम कैलकुलेटर भी आपका आ गया। अब आ जाते हैं हम मैचिंग टर्म्स के अंदर, क्या है mortgage calculator के अंदर आ गए। तो हम क्या है कि हम यहाँ से यहाँ से ये ग्रुपिंग के ऊपर भी मेरा है कि ग्रुप किस तरीके से है, सेकंड mortgage calculator, एक हमें और कीवर्ड मिल गया है सेकंड mortgage calculator, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हम टर्म्स के अंदर जाते हैं तो हमारे पास यहाँ, एक मिनट मुझे वापस इसको यूनाइटेड स्टेट करने दें, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट हमारा मेन था। एक मिनट पहले मैं मेन देख लूँ कि हमारा मेन सबसे ज़्यादा ट्रैफिक किस पे। हाँ अच्छा, सबसे ज़्यादा इसके ऊपर यूनाइटेड स्टेट है, देन मैक्सिको, फिर ऑस्ट्रेलिया, फिर बेल्जियम। यहाँ से भी आप देख सकते हैं कि ग्लोबल वॉल्यूम जो है किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। अच्छा, रिलेटेड टर्म्स के अंदर भी आ सकते हैं। यहाँ से क्या है कि आ, हम जो रिलेटेड कीवर्ड्स हैं, मॉर्गेज से रिलेटेड कीवर्ड हैं, उनको कवर कर सकते हैं अपने ब्लॉग के अंदर। ब्लॉग के अंदर आप बहुत सारे आइडियाज़ आप कवर कर सकते हैं और हम आइडियाज़ ले भी सकते हैं। किस तरीके से मैं mortgage calculator को उठाता हूँ मैं आपको बताता हूँ। mortgage calculator या मॉर्गेज को खाली उठा लेता हूँ। कैलकुलेटर तो हमारा होम पेज पे कवर हो गया है। अच्छा जी, मैंने यहाँ लिखा है blog topic ideas related to mortgage. अच्छा, उसने मुझे जो है ये आइडियाज़ दे दिए हैं और इनको हम अपने ब्लॉग के अंदर कवर कर लेंगे। इनको इनके ऊपर हम ब्लॉग लिख सकते हैं और आपका जो है पूरी साइट सेटअप हो जाएगी। कंटेंट किस तरीके से बनाना है मैंने अपनी ऑनलाइन वीडियो लास्ट वीडियो में बताया था और बहुत सारी वीडियो के अंदर भी मैंने बताया। स्टिल कोई क्वेश्चन है आप पूछ सकते हैं। I hope कि चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। वीडियो पसंद आए तो शेयर लाजमी कीजिएगा और मुझे कमेंट्स के अंदर क्या बताइएगा। प्लीज़ वीडियो को पूरा देख के कमेंट किया करें, एक बार देख लिया करें, देन उसके अंदर से क्वेश्चन किया करें। मैंने अक्सर देखा है फ़ौरन क्वेश्चन कर देते हैं और वही चीज़ मैंने उस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन की होती है। तो प्लीज़ अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।